जय हिंद, मैं Navin Kumar Singh, director platform education centre private limited, Patna. एक चीज़ ALP/TECHNICIAN के संदर्भ में बहुत महत्वपूर्ण है, आपको ध्यान देना होगा। अगर हम तुलनात्मक रूप से 2018 की वैकेंसी की बात करें और इस बीच में जो परिवर्तन हुआ है, परिवर्तन होने का मतलब कहने का मेरा ये है कि अभी देखेंगे कि 2019 की वैकेंसी एनटीपीसी और ग्रुप डी की थी, तो बहुत सारे स्टूडेंट निश्चित रूप से जो भी ड्राइवर का जिसको भी एग्ज़ाम देना है, चाहे वो डिप्लोमा किए हों, बीटेक किए हों अथवा आईटीआई किए हों, ऐसा नहीं है कि वो अगर एलिजिबिलिटी है तो ग्रुप डी का फॉर्म नहीं भरे थे या एनटीपीसी का फॉर्म नहीं भरे थे। तो जिन भी स्टूडेंट का ग्रुप डी में सिलेक्शन नहीं हुआ, रेलवे एनटीपीसी में सिलेक्शन नहीं हुआ है, अब उनको सोचने की ये ज़रूरत है कि आगे चल कर के जब भी वो ALP/TECHNICIAN का एग्ज़ाम देंगे, चूँकि लास्ट होप ALP/TECHNICIAN के रूप में ही प्रायोरिटी के आधार पर वो देखते हैं कि किसी भी सूरत में ALP/TECHNICIAN का इस बार हमको एक सीट पक्का करना है। तो एक सीट पक्का करने के लिए अब आपको दूसरे पहलू पर आकर के सोचना पड़ेगा कि 2018 में जो वैकेंसी आई थी, 38 से 40 लाख स्टूडेंट फॉर्म भरे थे उस समय, 38 से 40 लाख मामूली नहीं हुआ। और इस बीच में जबकि 4 साल बीत गया है, पाँचवें साल में हम लोग क्रॉस करेंगे, 2023 में क्रॉस किए, तो इस बीच में अगर 10 से 20% स्टूडेंट भी बढ़ा होगा, हालांकि 10 से 20% से ज़्यादा बढ़ा होगा क्योंकि कई सारे फाइनेंशियल ईयर इस बीच में आ गए, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट का एज भी तो समाप्त हुआ होगा। तो उस आधार पर हम मानते हैं कि अगर उस समय 38 से 40 लाख बच्चे फॉर्म भरे तो 45 से 50 लाख बच्चे इस बार जरूर फॉर्म भरेंगे। और जब 45 से 50 लाख स्टूडेंट फॉर्म भरेंगे, अगर 50,000 60,000 भी वैकेंसी आती है एएलपी की, जिसकी संभावनाएं हैं, तो ये कंपटीशन बहुत आसान नहीं होना है। ये माइंड मेकअप आपको करके चलना है कि अगर ग्रुप डी में अगर अभी हमको अगर 50 मार्क्स आया है तो जब तक हम 70 प्लस नहीं करेंगे तो आगे आने वाले एएलपी में भी हमारा फाइनल सिलेक्शन नहीं होगा। हम 70 मार्क्स बात कर रहे हैं कि जब मेंस का एक्ससीबीटी 2 आप देंगे, उसमें फर्स्ट पेपर जिसके आधार पर सिलेक्शन होता है, 100 क्वेश्चन उसमें पूछा जाता है 100 मार्क्स का। वहां की बात कर रहे हैं कि 100 में से 70 प्लस मार्क्स आप लाएंगे तभी 100% कंफर्म आप समझेंगे कि हमारा रिजल्ट हो जाएगा। तो जो बच्चे 45 लाए, तो अभी आपके पास 8-10 महीने का समय है, आपको 70 करना पड़ेगा, यानी 25 मार्क्स बढ़ाना पड़ेगा। जो 50 ला रहे हैं उनको 20 मार्क्स बढ़ाना पड़ेगा, जो 60 ला रहे हैं उनको 10 मार्क्स बढ़ाना पड़ेगा। और आप समझ लीजिए कि 50 से ऊपर मार्क्स बढ़ाने में, एक एक मार्क्स बढ़ाने में आपका पसीना छूटेगा। और चूंकि अभी आपके पास समय पर्याप्त है, अगर आप पूरी तरीके से डेवोटेड हो करके अभी से लगते हैं तो बहुत आश्चर्य नहीं है कि आराम से हम 70 प्लस पा सकते हैं, 70 प्लस तक पहुंच सकते हैं। इसमें आपको सेल्फ एवोल्यूशन की जरूरत है कि आखिर इस बार हमारा ग्रुप डी में सिलेक्शन नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ? आखिर हमारा एनटीपीसी में सिलेक्शन नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ? कौन सा पोर्शन वीक हमारा रह गया जिसके वजह से आ, हम उतना स्कोर नहीं कर पाए जितना कट ऑफ गया था, या आ, क्या हमारी रणनीति में कमी रह गई जिसके वजह से हम मैक्सिमम स्कोर तक नहीं आ पाए या हम उस रेंज में नहीं पहुंच पाए जिस रेंज में रिजल्ट फाइनली बच्चों का हुआ है। तो ये आत्ममंथन करने की जरूरत है। इसमें निगेटिव पॉजिटिव आप कुछ भी बोलें वो आपका आ, बिल्कुल तार्किक नहीं होगा। जो सच्चाई है उसी पर अंतिम में आपको आना पड़ेगा और उसके लिए दोबारा से आपको एक बार खड़े होना पड़ेगा। आपकी जो भी आर्थिक दिक्कतें इस बीच में आ रही हों, होगी या आर्थिक दिक्कतें आपके साथ है, इस बात को हम समझ पा रहे हैं, लेकिन चूंकि ये कंपटीशन है, हर किसी के लिए बराबर है, तो आर्थिक दिक्कतों का आप कैसे सामना करेंगे इस पर आपको विचार करना है, दूसरे को इस पर विचार नहीं करेंगे, बल्कि उससे लड़ना है और उसमें एक रास्ता आपको निकालना है कि नहीं, हमको अगर हमको आर्थिक रूप से हमको दिक्कत है, ट्यूशन पढ़ा करके हमको पढ़ना है, काम करके पढ़ना है, पार्ट टाइम जॉब करके पढ़ना है, लेकिन अगर आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए, अगर ड्राइवर टेक्नीशियन का जॉब चाहिए तो आपको अभी से लगना ही पड़ेगा, तभी जा करके आप अपने टारगेट यानी 70 प्लस को फुलफिल कर पाएंगे। अगर उसमें कमी रहती है तो निश्चित रूप से आपके साथ दिक्कतें आगे भी बनी रहेगी। इसके दो पहलू हैं। तो अभी हम इस संदर्भ में बात कर रहे हैं, हम ये मान करके चल रहे हैं कि आपका सारा बेसिक चीज क्लियर है। बेसिक चीज क्लियर का मतलब है कि जो भी डिसाइडिंग पेपर है, मैथ, रीजनिंग, साइंस, समझिए कि पचहत्तर में से पैंसठ मार्क्स का पीटी में यानी सीबीटी वन में इसी सेक्शन से क्वेश्चन पूछना है। अगर मेंस की बात कर रहे हैं, सौ क्वेश्चन जो आपका नॉन टेक पोर्शन का मेंस में रहेगा, उसमें नब्बे मार्क्स का मैथ, रीजनिंग, साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग मिलाकर रहेगा। दस मार्क्स के में आपका history, polity, economy, geography, current affairs, static GK मिला करके रहता है। तो लेकिन हम तो यही कहते हैं कि एक एक मार्क्स का अपना अलग महत्व है और एक मार्क्स के अंतर पर पाँच से दस हजार बच्चे कम से कम उथल पुथल हो जाता है। दो नंबर, चार नंबर, दस नंबर तो बहुत मायने रखता है। अभी समय आपके पास है, लेकिन जो सब्जेक्ट ज्यादा महत्वपूर्ण है उस पर हमको ज्यादा फोकस करना ही चाहिए, उसमें हमारा परफॉर्मेंस बेहतर होना ही चाहिए। इसके अलावा जो सबसे महत्वपूर्ण है, अगर आप सीबीटी वन पास करते हैं, मानते हैं उसका कट ऑफ कम जाता है, आप पास करके सीबीटी टू तक पहुंच भी जाएंगे, लेकिन सीबीटी टू में first sitting 100 question non tech, second sitting में जो 75 क्वेश्चन ट्रेड से रिलेटेड पूछा जाएगा, संबंधित ट्रेड, जिस भी ट्रेड से आप बिलोंग करते हैं, जिस ट्रेड से रिलेटेड आपका क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और 60 मिनट में 75 क्वेश्चन, वहां 40% मिनिमम मार्क्स आपको लाना जरूरी है। अगर 40% से कम मार्क्स रह जाता है तो सारा मेहनत आपका बेकार हो जाता है, आप वहीं पर आपका ड्रॉप हो जाएगा। फर्स्ट सिटिंग जिसके आधार पर आपका मेरिट बनना है उसका कॉपी आपका जांच ही नहीं होगा। तो इसलिए ट्रेड का भी उतना ही महत्व है जितना नॉन टेक सेक्शन का है। तो अभी से लेकर के ये दोनों सेक्शन को हमको फुलफिल करके चलना है, बेहतर करके चलना है। तो ये वीडियो जो स्पेशली हम इसलिए बना रहे हैं कि अभी से इसमें दो बातें होंगी। एक तो हम जो कराएंगे प्लेटफॉर्म के माध्यम से कैसे इंप्रूव करें, और दूसरा सेम चीज जो हम बताने जा रहे हैं ये खुद से भी आप कर सकते हैं। कोई जरूरी नहीं है कि मेरे ही सहारे की आपको जरूरत रहे। हमारा तो मजबूरी है, इतना बड़ा सिस्टम है, समझिए कि 30 से 35 टीचर है, 17 स्टाफ है, आ, बाकी और नॉन टीचिंग स्टाफ है, टेक्निकल स्टाफ है। चूंकि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में बैच चलता है, तो जब तक हम इसको बैच नहीं आपको देंगे, जब तक जो आपका नीड है हमसे अगर आप जुड़ करके नीड पूरा करते हैं तो उसके एवज में निश्चित रूप से कुछ रकम आप हमको देंगे, तो उसी पर हमारा सिस्टम ओवरऑल चलता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये चीजें आप खुद से नहीं कर सकते हैं, आराम से खुद से कर सकते हैं, चाहे तो खुद से कर सकते हैं। चूंकि हमारा बहुत ज्यादा फी होता नहीं है, इसलिए अगर उतना फी में आप सक्षम है तो हमसे जुड़ करके भी आप इसका लाभ उठा सकते हैं। तो हमारा कहना यह है कि जो स्टूडेंट इस बार ग्रुप डी का एग्जाम सीरियसली दिए थे, तैयारी किए थे, एनटीपीसी का एग्जाम सीरियसली दिए थे, तैयारी किए थे, चाहे डिप्लोमा या बीटेक या नॉन जो अन्य जो आईटीआई किए हुए हों, उन सभी के लिए तो अभी से आपको बेहतर परफॉर्मेंस के लिए अब बेसिक से नहीं पढ़ने की जरूरत है, बल्कि अधिक से अधिक प्रैक्टिस करने की जरूरत है। उसमें भी SUBJECT-WISE प्रैक्टिस करने की जरूरत है, और SUBJECT-WISE प्रैक्टिस करके अभी 5 6 8 महीने में हम 70 प्लस का टारगेट को अपना फुलफिल कर सकते हैं। इसके लिए करना क्या है, तो जो स्टूडेंट पटना रहते हैं या पटना एक साल के लिए आना चाहते हैं ड्राइवर तक के लिए, तो वो आराम से एक पिछला वीडियो हम जो बनाए हैं उसमें पूरा डिटेल पटना में रहने में कितना खर्च ओवरऑल होगा उसकी चर्चा हम किए हैं। Non tech batch basic foundation batch start हो रहा है उसकी भी चर्चा किए हैं, ऑनलाइन फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है उसकी भी चर्चा किए हैं। उसी कड़ी में ये दूसरा वीडियो है कि SUBJECT-WISE टेस्ट के माध्यम से कैसे हम मैक्सिमम मार्क्स तक पहुंचे, 70 प्लस मार्क्स तक कैसे पहुंचे, ये उसके लिए। तो इसके लिए हमारा क्या है कि जैसे तीन मूल सब्जेक्ट मैथ, रीजनिंग और साइंस का एक डेली टेस्ट ऑफलाइन मोड में भी और ऑनलाइन मोड में भी हमारा 10 जनवरी से अब नया स्टार्ट हो रहा है। और इस टेस्ट में क्या हमारा है कि जैसे मान लीजिए मैथ है, मैथ में दोनों का कंबो हम डेली टेस्ट रखे हैं। सप्ताह में जैसे 5 दिन हम टेस्ट रखे हैं रेगुलर, जिसमें तीन दिन चैप्टर वाइज टेस्ट और दो दिन प्रीवियस ईयर सेलेक्टिव क्वेश्चंस का टेस्ट। तीन दिन जो चैप्टर वाइज रखे हैं, मान लीजिए कि हम टाइम एंड वर्क चैप्टर उठाए तो उसमें तीन लेवल में क्वेश्चन हम सेट किए हैं। लेवल वन जो कि आसान क्वेश्चन है, सारे टाइप का आसान क्वेश्चन को एक जगह कलेक्ट कर दिए हैं। Level two moderate question, level three tough question. अगर एक टॉपिक से 60 सेलेक्टिव क्वेश्चंस को हम आपको प्रैक्टिस चैप्टर वाइज कराते हैं तो 60 क्वेश्चन में लगभग वो टॉपिक पूरा आपका क्लियर हो जाएगा। 20 मिनट में 20 क्वेश्चन का टेस्ट लगाना है और उसी समय एक्सपर्ट टीचर 40 मिनट बीसों क्वेश्चन का कंसेप्ट के साथ आपका डिस्कशन करा देते हैं, जिससे कि आपका पूरा बीसों क्वेश्चन का कंसेप्ट क्लियर हो जाए। दूसरे दिन भी यही और तीसरे दिन टफ क्वेश्चन वाले में भी यही। और चौथे और पांचवें दिन हमारा क्या होना है कि जैसे अगर मान लीजिए प्रीवियस ईयर में 25 क्वेश्चन मैथ का आपका पूछा हुआ है, 25 क्वेश्चन में 15-16 क्वेश्चन आपसे बन जाता है और 8 से 10 क्वेश्चन ऐसा रहता है जिसमें आपको दिक्कत होती है, जो क्वेश्चन आपसे गलत होता है। तो उसी 10 क्वेश्चन को हम एक सिटिंग के क्वेश्चन से अलग कर लिए 10 क्वेश्चन को, और फिर दूसरे सिटिंग के 10 क्वेश्चन को सेलेक्टिव अलग कर लिए। 20 क्वेश्चन एक जगह कलेक्ट करके 20 मिनट का टेस्ट ले लिए और 40 मिनट एक्सपर्ट टीचर के द्वारा उसका हम डिस्कशन करा दिए। दूसरे दिन भी ऐसे करा दिए। इससे इस दोनों के कॉम्बिनेशन से प्रीवियस ईयर भी आपका पूरा खत्म हो जाएगा पांच छह महीने में, और इसके अलावा टॉपिक वाइज भी पूरा का पूरा बेहतर तरीके से समाप्त हो जाएगा। और इसके साथ में हम ग्रुप डी का भी सेलेक्टिव क्वेश्चन बाद में उठा लेंगे और एनटीपीसी का भी सेलेक्टिव क्वेश्चन हम आपका उठा लेंगे। इसके अलावा आपका आ, जिस तरीके से एनसीईआरटी पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चंस अभी ज्यादा से ज्यादा दे रहा है, उसका भी कॉम्बिनेशन इसी में हम शामिल कर देंगे, जिससे कि हर तरह का पूरा का पूरा कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाए। तो सेम चीज हम रीजनिंग में भी करने वाले हैं, सेम चीज साइंस में भी करने वाले हैं। तो ऑफलाइन मोड में अभी जैसा कि आप देखेंगे कि ऑफलाइन मोड में ये हमारा अभी दो बैचेज इसका चल रहा है, एक मॉर्निंग शिफ्ट में एक इवनिंग शिफ्ट में। मॉर्निंग शिफ्ट में मॉर्निंग में आठ से नौ हमारा मैथ टेस्ट, नौ से दस रीजनिंग टेस्ट, दस से ग्यारह हमारा साइंस का टेस्ट है, तीनों लगातार। और इवनिंग शिफ्ट में पांच से छह छह मैथ टेस्ट, छह से सात रीजनिंग टेस्ट और सात से आठ में साइंस टेस्ट। सुबह और शाम दोनों में से किसी भी टाइम में तीन घंटा हमारे साथ आप दें, बाकी टाइम में आप आ, खुद से प्रैक्टिस करते रहें, खुद से पहले का पढ़ा हुआ रिवीजन करते रहें, या जो बेसिक स्तर से है उसका भी रिवीजन करते रहें। लेकिन तीन घंटा अगर आप हमको रेगुलर समय दे, दे, दे देते हैं चार पांच महीने छह महीने तक, तो पूरा का पूरा आपका concept clear subject wise test के मदद से आपका होता चला जाएगा। और जहां तक इसका फी का सवाल है, ऑफलाइन मोड में दो सौ रुपया ईच फी है एक महीने का, और तीनों मिला के छह सौ रुपया, और एक बार में पांच सौ रुपया पर मंथ आपका फी है। पांच सौ रुपया में आपका साठ test with discussion offline mode में होना है।
और इसी को अगर हम ऑनलाइन मोड में देते हैं तो ऑनलाइन मोड में सेम टेस्ट आप देख रहे हैं कि मॉर्निंग में 11 से 12 मैथ टेस्ट, 12 से 1 साइंस टेस्ट और 1 से 2 में लगातार रीजनिंग का टेस्ट। तो मैथ का विभूति सर का, इंजीनियर आशीष सर का, साइंस का और रीजनिंग का अमित सर के द्वारा। तो ऑफलाइन ऑनलाइन टेस्ट में द Platform App को डाउनलोड करके वहां से आप ALP SUBJECT-WISE TEST के सेक्शन में जाएंगे और वहां जाकर के आप इस टेस्ट को मात्र दो सौ रुपया में, मात्र इसका दो सौ रुपया फी है। आप देखेंगे कि मात्र इसका दो सौ रुपया तीनों मिला करके फी है, तीनों मिला करके दो सौ रुपया पर मंथ फी। दो सौ रुपया में आपका साठ टेस्ट हो जाएगा दो सौ रुपया में। और इंडिविजुअल लीजिएगा तो निन्यानवे रुपया, निन्यानवे रुपया, निन्यानवे रुपया, यानी तीन सौ लगेगा तीनों मिला के इंडिविजुअल। और एक साथ में दो सौ रुपया एक महीने का मात्र लगेगा और दो सौ रुपया में साठ टेस्ट सब्जेक्ट वाइज हो जाएगा। और इसके अलावा एक टेस्ट और जो होगा जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, ALP/TECHNICIAN का फुल सिलेबस का टेस्ट। ये फुल सिलेबस का टेस्ट प्रत्येक शनिवार को ऑनलाइन मोड में और ऑफलाइन मोड में, दोनों मोड में मॉर्निंग में साढ़े आठ बजे से टेस्ट होती है और संडे को एक बजे से इसका डिस्कशन हो जाता है। और ऑनलाइन मोड में ये व्यवस्था है, अगर ऐप पर आप देते हैं, द Platform App को डाउनलोड करके ALP टेस्ट सेक्शन में अगर जाते हैं तो एक सौ रुपया में बीस टेस्ट यानी बीस सप्ताह चलेगा। और सबसे बड़ा खासियत यह है कि एक सप्ताह पीटी का टेस्ट होगा पचहत्तर क्वेश्चन का और दूसरे सप्ताह मेंस का सौ क्वेश्चन का टेस्ट होगा और कंप्लीट बाइलिंगुअल मोड में ये टेस्ट आपका होना है, फुल सिलेबस का टेस्ट। तो इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। और ऑफलाइन मोड में इसका फी ढाई सौ रुपया में पंद्रह टेस्ट होगा, जो साढ़े तीन महीना तक टेस्ट चलेगा आपको ढाई सौ रुपया में। और ऑनलाइन मोड में एक सौ रुपया में बीस टेस्ट, आप अंदाजा लगा लीजिए कि वो चार महीना तक लगभग आपका चलेगा मात्र सौ रुपया में। तो इससे सस्ता संभव नहीं है। और इसका सॉल्यूशन भी ऑनलाइन टेस्ट में आपका रहेगा और वीडियो सॉल्यूशन भी होते रहता है। तो दोनों मोड में ये उपलब्ध है। तो ये छोटा-छोटा चीज करके तीन चार चीज जो बताए हैं कि एक तो तीनों सब्जेक्ट का फुल सिलेबस का टेस्ट, SUBJECT-WISE TEST और ALP/TECHNICIAN का फुल सिलेबस का टेस्ट, छोटा-छोटा टेस्ट है। और इसके माध्यम से पांच सौ रुपया ऑनलाइन मोड में भी मात्र ढाई सौ से तीन सौ रुपया पर मंथ आपका पड़ रहा है। पूरा सिलेबस का आपका रिवीजन इसके माध्यम से होता चला जाएगा। और ऑफलाइन मोड में पांच सौ छह सौ रुपया पर मंथ पड़ेगा, आ, जिसमें कि तीन घंटे का टाइम आपको डेली देना होगा। पूरा का पूरा सिलेबस इसमें आपका मेंटेन हो जाएगा। और इलेक्ट्रीशियन वाले के लिए एक विशेष है कि इलेक्ट्रीशियन का स्पेशल टेस्ट भी डे बाय डे सप्ताह में पांच टेस्ट करके चलता है। उसका पांच सौ रुपया में एक साल टेस्ट है, उससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता, उससे सस्ता कुछ नहीं हो सकता है। और आगे चल करके फीटर या अन्य ट्रेड का भी उस तरह का स्टार्ट होगा। तो ऐसा करके आप मैक्सिमम लाभ उठा सकते हैं। और जो स्टूडेंट ट्रेड नहीं पढ़े हैं तो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में हमारा 10 जनवरी को नया बैच स्टार्ट हो रहा है। अभी ऑनलाइन मोड में 20 परसेंट का स्पेशल ऑफर भी है, तो उसका भी आप लाभ उठ, उठा सकते हैं एकदम मिनिमम फी में। तो अभी से लेकर के अगर आप एएलपी इस बार फाइनल सिलेक्शन चाहिए तो 70 प्लस का टारगेट इसी छोटे छोटे चीज के माध्यम से आप पूरा कर सकते हैं। और ये चीजें आप खुद भी कर सकते हैं। आप क्वेश्चन बैंक ले लें, प्रैक्टिस वर्कबुक ले लें, आपस में स्टूडेंट का कुछ ग्रुप बना लें और अभी से आप स्टार्ट करें, तब भी ये चीज फुलफिल हो जाएगा। और हमारा उद्देश्य है कि अभी से लेकर के एग्जाम तक पूरी तरीके से अब एएलपी में अधिक से अधिक स्टूडेंट को मेहनत करा करके इस बार 100 परसेंट एएलपी में आपका रिजल्ट कैसे हो उस पर अभी से लेकर के आपको चलना होगा। धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।